इस वक्त की दोस्तों तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे। तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे। दिन भर की सभी बड़ी खबरें दोस्तों आप लोगों के लिए जानना बेहद ही जरूरी है, इसलिए लगातार हमारे साथ बने रहिएगा। तो वहीं दोस्तों खबरों की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी इंडिया गठबंधन और राहुल गांधी के समर्थन में खड़े हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा हैशटैग वी सपोर्ट इंडिया. दरअसल दोस्तों पहली बड़ी अपडेट आप लोगों को बताते चलें, Rahul Gandhi मोदी सरकार पर हमलावर हुए हैं। प्रेस वार्ता करके कर दिया है मोदी सरकार को बेनकाब। हैकिंग अलर्ट पर Rahul Gandhi ने पीएम मोदी पर बोला हमला, कहा तोते की गर्दन पकड़ते ही राजा तड़प उठता है। कांग्रेस के नेता Rahul Gandhi, टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा और आम आदमी पार्टी के सांसद राघव चड्ढा समेत कई विपक्ष के नेताओं के आईफोन पर आए हैकिंग अलर्ट ने देश की राजनीति को एक बार फिर से गर्मा दिया है। विपक्ष ने मोदी सरकार पर जासूसी करने के आरोप लगाए हैं। संबंध में कांग्रेस के सांसद Rahul Gandhi ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। बताते चलें, मोदी सरकार को निशाने पर लेते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि इधर तोते की गर्दन पकड़ी, उधर क्रूर राजा तड़प रहा है। जितनी जासूसी करनी है कर लो, हम डरने वाले नहीं हैं, लड़ने वाले हैं। प्रेस वार्ता करते हुए Rahul Gandhi ने कहा है कि सरकार को जासूसी करनी है करे, मेरा फोन ले जाओ, मैं दे देता हूं अपना फोन। हैकिंग से हमें कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, देश अब सबको समझ चुका है। इसके साथ ही Rahul Gandhi ने कहा है कि पहले मैं सोचता था कि नंबर एक पीएम मोदी है, नंबर दो अडानी और नंबर तीन अमित शाह, लेकिन यह गलत है। नंबर एक अडानी है, नंबर दो पीएम मोदी है, नंबर तीन अमित शाह है। ये यहां पर Rahul Gandhi का बयान आया है। दोस्तों आप लोग Rahul Gandhi के बयान से सहमत है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। इसके साथ ही एक और अपडेट आ रही है। चुनावी बॉन्ड योजना की संवैधानिकता की चुनौतियों पर सुप्रीम कोर्ट में हुई है सुनवाई। CJI डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली बेंच ने पूरे मामले पर केंद्र सरकार को फटकार लगाई। वकील ने कहा कौन फंडिंग कर रहा है किस पार्टी को, यह जानने का अधिकार सभी को है। जी हां दोस्तों, वरिष्ठ वकील प्रशांत भूषण ने सुप्रीम कोर्ट के समक्ष कहा है कि चुनावी बॉन्ड योजना राजनीतिक दलों के बारे में जानकारी के नागरिकों के मौलिक अधिकार का उल्लंघन करती है। सुप्रीम कोर्ट के पिछले फैसलों का हवाला देते हुए प्रशांत भूषण ने कहा है कि अगर नागरिकों को उम्मीदवारों के बारे में जानने का अधिकार है तो उन्हें निश्चित रूप से यह भी जानने का अधिकार है कि राजनीतिक दल को आखिर कौन फंडिंग कर रहा है। CJI डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पांच जजों की एक संवैधानिक पीठ ने पूरे मामले पर सुनवाई की है। एडीआर की तरफ से यहां पर याचिका दायर की गई है। प्रशांत भूषण ने अदालत में बताया कि चुनावी बॉन्ड योजना ने एक अपारदर्शी उपकरण पेश किया है। इस वजह से देश में भ्रष्टाचार बढ़ रहा है। पिछले पांच सालों की बात करें तो भाजपा को पांच हजार करोड़ से भी ज्यादा का चुनावी चंदा आया है, लेकिन मोदी सरकार ये बताने को तैयार नहीं है कि ये चंदा कहां से आया है, किसने दिया है, आखिर ऐसा क्या है जो ये सरकार छुपाना चाहती है। CJI इसी मामले पर भड़क गए केंद्र सरकार पर, पूरे मामले पर। एक और अपडेट आ रही है। कर्नाटक में एक और ऑपरेशन लोटस का आरोप लगा है। एक हजार करोड़ रुपए से सरकार गिराने की बड़ी साजिश बेनकाब हो गई है। जी हां दोस्तों, कर्नाटक में एक बार फिर से ऑपरेशन लोटस के आरोप लगाए जा रहे हैं। पिछले कुछ दिनों से सत्ताधारी कांग्रेस के नेताओं की ओर से लगातार विपक्षी भाजपा पर उसकी सरकार को अस्थिर करने के दावे किए जा रहे हैं और अब तो कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के बेटे और राज्य की सिद्धारमैया सरकार में कैबिनेट मंत्री प्रियांक खड़गे ने तो इसके लिए एक हजार करोड़ रुपए का फंड दिए जाने तक का आरोप लगा दिया है। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, इससे पहले कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया और उप मुख्यमंत्री डी के शिवकुमार ने खुद ये आरोप लगाए कि उनकी सरकार को गिराने की बड़े स्तर पर साजिशें रची जा रही हैं, भाजपा इसके पीछे है और प्रत्येक विधायक को पाला बदलने के लिए 50 करोड़ के ऑफर का भी यहां पर ऐलान किया जा रहा है भाजपा की तरफ से और एक मंत्री पद का भी ऑफर दिया जा रहा है। ये यहां पर काफी गंभीर मामला सामने निकल के आया है दोस्तों। प्रियांक खड़गे जो कि कैबिनेट मंत्री हैं, उन्होंने तो कह दिया है कि भाजपा ने एक हजार करोड़ रुपए का आंकड़ा यहां पर दिया है कि सरकार किसी भी कीमत पर गिरानी है। ये यहां पर खबर आई है दोस्तों। अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि लोकतंत्र पूरी तरह से ये पार्टी खत्म कर देना चाहती है दूसरी पार्टियों की सरकारें गिरा करके। इसके साथ ही एक और अपडेट बताते चलें, मोदी की अंधभक्त कंगना रनौत को लगा है बेहद ही बड़ा झटका। बिहार से आ रही है ऐसी खबर कि यहां पर मोदी की अंधभक्त भी यहां पर पूरी तरह से बैकफुट पर। कंगना रनौत की फिल्म तेजस का नहीं बिका एक भी टिकट। जी हां दोस्तों, तेजस एक ऐसी डिजास्टर फिल्म है जिसे बचाया नहीं जा सकता है। ये बिहार के सिनेमा घरों के मालिकों का बयान आया है। उनकी तरफ से कहा गया है कि सोचा था कि चार से पांच लोग भी आए तो फिल्म चला देंगे, मगर कोई पिक्चर देखने नहीं आया। यह यहां पर दोस्तों देख सकते हैं कि कंगना रनौत जो कि मोदी की अंधभक्ति में यहां पर लगी रहती हैं, उनको अब यहां पर खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। उनकी सारी फिल्में लगातार फ्लॉप हो रही हैं, एक के बाद एक। दोस्तों आप लोग भी कंगना रनौत जो कि अंधभक्त हैं, उनके मामले पर अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। एक और अपडेट आप लोगों को बताते चलें, अरविंद केजरीवाल को जेल में डाल देगी क्या ईडी? आम आदमी पार्टी को खत्म करने की कोशिश में है भाजपा। केजरीवाल की मंत्री आतिशी ने किया है बड़ा दावा। जी हां दोस्तों, क्या ईडी दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को जेल में डाल देगी? इस बात का दावा यहां पर आम आदमी पार्टी की ओर से किया गया है। पार्टी की ओर से कहा गया है कि ऐसी आशंका है कि ईडी कथित आबकारी नीति घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के एक मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से पूछताछ करने के बाद 2 नवंबर को उन्हें गिरफ्तार कर सकती है और बाद में उनको जेल में डाल दिया जाएगा। भाजपा वाले पूरी तरह से बौखलाए हुए हैं आम आदमी पार्टी से और इसलिए भाजपा यहां पर आम आदमी पार्टी को ही खत्म करने की कोशिश में है। लेकिन इस पर आतिशी ने कहा है कि भाजपा के ये मंसूबे कभी भी सफल नहीं होंगे। अगर केजरीवाल को जेल में डाला जाता है तो पार्टी जेल से चले, लेकिन ये पार्टी कभी भी खत्म नहीं होने वाली है। ये यहाँ पर आम आदमी पार्टी की तरफ से दोस्तों पूरे मामले पर बेहद ही बड़ा बयान सामने निकल के आया है। एक और अपडेट आप लोगों को बताते चलें। केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर के खिलाफ में केस दर्ज किया गया है। सोशल मीडिया पर नफरत फैलाने का लगा है गंभीर आरोप। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, केरल पुलिस ने नफरत फैलाने वाला प्रचार करने के आरोप में केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर के खिलाफ में मामला दर्ज किया है। बताते चलें, एफआईआर में कहा गया है कि मंत्री ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर नफरत फैलाने का काम किया है, इसलिए उन पर एफआईआर दर्ज की गई है, जिसके बाद अब यहां पर केरल पुलिस पूरे मामले की छानबीन करेगी और मंत्री से भी पूछताछ यहां पर केरल की पुलिस कर सकती है पूरे मामले को लेकर के। ये यहां पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।